Hello Friends, Welcome to Online Study Bites, मैं हूँ प्रतीक्षा, शिक्षकों के 5000 पदों पर भरती जल्द ये एक अच्छी खबर आ रही है, आने वाले बहावी शिक्षकों के लिए जो सिक्षक बनना चाहते हैं और तैयारी कर रहे हैं। सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूल में 5000 सिक्षकों के पद भरती जल्द ही करवाई जाएगी और इस सम्मन में प्रदेश भरके 3000, 48 सहायता प्राप्त स्कूलों से रिक्त पदों की संख्या आ गई है। उत्तर प्रदेश, सिक्षा, सेवा, चैन, आयोग के गठन के बाद सबसे पहले यही भरतियां पूरी की जाएंगी तो उमीद की जारी है कि जल्द से जल्द ये भरतियां आएंगी और आवेदन की प्रक्रिया भी स्टार्ट की जाएगी तो आप लोग अपनी तयारी आयोग का गठन अभी पूरा नहीं हुआ है इसके गठन के बाद सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूल की भरतियां भी होंगी बीच में कई बार रोक हटाए गई लेकिन फिर चैन प्रक्रिया में बदला वजन शक्ती निर्धारण के चलते फिर से रोक लगा दी गई वाले समय में सभी लिखित परिक्षा के माध्यम से ही होंगी ये भरतियां नए नेमों के मताविक होंगी राज्य सरकार ने 2019 में अध्यापक भरती नेमा वली 1978 में संशोधन कर दिया और इसके तहत सिक्षक चैन की लिखित परिक्षा राज इस्थर पर होनी है प्रधान अध्यापक सहायक अध्यापक की अहरता में भी बदलाव हो चुका है और साथ ही चयन परिशद्य सिक्षकों की तरह गुड़ां के आधार पर होना है तो अब पैटर्न बदल चुका है सिक्षक भरती का चाहे वो सहायक अध्यापक की हो चाहे वो सूपर टैट की हो चाहे वो टीजीटी की हो तो काफी अंतर आया है पैटर्न में और अगर आपने सी टैट और यूपी टैट में अपलाई किया है और पास किया है तो अब आपक तो उन में मार्क्स पर भी ध्यान देना होगा क्योंकि आपके TET का एक बट अचार आपके आने वाली भरती के एक्जाम में जुड़ सकता है तो दोनो ही एक्जाम के मार्क्स अब मेटर करते हैं तो आपको ज्यादा से जाद अपनी पढ़ाई पर भी ध्यान देना है क्योंकि competition का जो level है वो काफी भड़ चुका है और ये आप बहुत अच्छे से जानते हैं तो चैनल के साथ बने रहें जो भी information होगी जैसे ही vacancy से संबंदे कोई भी information नाती है आविदन की सूचना आती है आप तक पहुंचती रहेगी चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन पर जरूर प्रेस करें अभी क्लिए इतना ही कोई भी खबर होगी आप तक पहुंचेगी बाई बाई टिक क्या एंड थेंक्स वर वाचिंग